आए हुए हैं, ठीक है, इनको straightning करानी है, इनका लेंथ जो है आप वो देख रहे हो, ठीक है। हम अपना प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जब क्लाइंट आएंगे तो आपको उनसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो पूछना। सबसे पहला स्टेप कि उन्होंने क्या यूज़ किया हुआ है, ठीक है, अपने बालों में शैम्पू, कंडीशनर, ऑयल और सीरम को छोड़ करके लास्ट फिफ्टीन डेज़ में उन्होंने अपने बालों में क्या यूज़ किया हुआ है या क्या किया हुआ है, लाइक मेहंदी, गार्नियर, streax, मार्केटिंग कोई और कलर, जो कुछ भी उन्होंने यूज़ किया हो, ठीक है, वो चीज़ें आपको क्लाइंट से क्लियर करनी है। और अगर उन्होंने रिसेंट डेज में ऐसा कुछ किया हुआ है तो आप उन्हें बोलो कि मिनिमम आप फिफ्टीन डेज तक वेट करो, ठीक है, क्योंकि अभी आप स्टार्ट कर रहे हो तो that's why अगर हम इस तरीके से लेकर के चलेंगे तो ईजी रहेगा, क्योंकि आज के टाइम में हर कोई कुछ ना कुछ यूज़ ही करता है, ठीक है। तो डेफिनेटली आपको पहले ये क्लियर करना है उनसे कि आप फिफ्टीन डेज तक रुक जाए, मिनिमम फिफ्टीन डेज हुए होने चाहिए, ठीक है। हमने वॉश कर लिया, ठीक है, वॉश के बाद भी सिर्फ शैम्पू किया और कुछ भी नहीं यूज़ किया हुआ है। ये सिर्फ एक बार शैम्पू है, अब इसके बाद शुरू से लेकर लास्ट तक एक भी बार और शैम्पू नहीं यूज़ करेंगे। सिर्फ फर्स्ट वॉश में शैम्पू यूज़ होता है, उसके बाद कहीं भी कोई शैम्पू यूज़ नहीं होता। आप इसको step by step देखिएगा, उसके बाद से फिर आपको प्रॉपरली समझ में आएगा। हमने शैम्पू किया, शैम्पू के बाद ड्राई किया, ड्राई के बाद हेयर बहुत फ्रिजी थे और बहुत कर्ली थे, दैट्स वाई हमने थोड़ा सा स्ट्रेटनर से स्ट्रेट किया हुआ है, बहुत प्रॉपरली नहीं बट लाइट वेट में लिया हुआ है ताकि सेक्शंस निकालने में बहुत मुश्किल ना आए। इजी टू इजी आपको लेके चलना है इसको और easy way में आपको आराम से करते रहना है। अगर आप अकेले नहीं कर पा रहे हैं तो आप किसी की हेल्प भी ले सकते हैं, लाइक सेक्शंस निकाल लीजिए, किसी से निकलवा लीजिए या किसी की हेल्प ले लीजिए, ठीक है। और आज के टाइम में मेहंदी यूज़ करना बहुत कॉमन चीज़ है, तो बहुत बारी हमें बताया जाता है कि मेहंदी ट्रीटेड हेयर पर नहीं हो पाएगा या इस तरीके का कोई प्रॉब्लम आएगा, तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। आप बस क्लाइंट से बात करिए कि कम से कम पंद्रह दिन पहले, वो पंद्रह दिन पहले अगर उन्हें straightning करानी है तो वो कुछ भी यूज़ ना करें, ठीक है। कुछ भी मतलब शैम्पू, कंडीशनर, सीरम और ऑयल को छोड़ करके कुछ भी ना यूज़ करें, ठीक है। हमने शैम्पू कर लिया, लाइट से स्ट्रेट कर लिया, सारी चीज़ें कर ली। अब हम अपना फर्स्ट स्टेप अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। ये क्रीम है, सबसे पहला स्टेप है, ठीक है। ये हमारी straightning क्रीम है जिसको हम अप्लाई कर रहे हैं। एप्लीकेशन करते वक्त आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि जो एप्लीकेशन हो वो हेयर को स्कैल्प पे नहीं होनी चाहिए, बिकॉज ये हीट जनरेट करता है। तो उससे जो लेंथ मतलब जो स्कैल्प के पास का आपका हेयर होगा ना, ठीक है, वो वहाँ से जल्दी bond break हो जाएगा, ठीक है, वो जल्दी वहाँ पे हेयर डेवलप कर जाएगा और नीचे के लेंथ पर नहीं होगा। तो वन वन इंचेस आपको छोड़कर ही प्रॉपर हेयर में एप्लीकेशन करनी है और सेक्शंस का नीट एंड क्लीन निकलना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है कि जो भी सेक्शंस निकाल के दे रहे हैं, अगर आप किसी की हेल्प ले रहे हैं, आप सेल्फ भी अगर आप कर रहे हैं, ठीक है, तो कोई ना कोई एक ऐसा हो आपके पास में साथ में जो आपको हेल्प करे। straightning करने के लिए किसी एक पार्टनर का होना बहुत ज़रूरी है, हेल्प आपको लेनी ही पड़ेगी और कोई ऑप्शन नहीं होता है, ठीक है। तो एक हेल्पर अपने पास में रखें या किसी की हेल्प ले लें, जो भी आपकी हेल्प कर सके, जो भी पॉसिबल हो। तो आपको प्रॉपर तरीके से एप्लीकेशन करनी है। अगर ये मैम की बात करें तो इन्होंने अभी streax का कलर यूज़ किया हुआ था, इन्होंने बोला कि इनको सिक्स मंथ हो गया है, ठीक है? बट सिक्स मंथ मुझे नहीं लगता है कि उनको हुआ हुआ है, ठीक है? तो जो भी इन्होंने अप्लाई किया क्योंकि बालों में कलर मुझे प्रॉपरली इनके दिख रहे हैं कि हाँ इनके हेयर में अभी भी कलर है वो, ठीक है? अभी वो प्रॉपर तरीके से निकला नहीं है, बट फिर भी क्योंकि इन्होंने बोला कि हाँ इन्होंने गारंटी लिया कि मिनिमम फिफ्टीन डेज़ तो हो ही गया है, दैट्स वाई हमने करना स्टार्ट किया है, ठीक है? अगर ये भी होता है कि मेहंदी ट्रीटेड किसी के हेयर हैं और पंद्रह दिन से पहले उन्होंने मतलब पंद्रह दिन अभी नहीं हुआ है तो क्या कोई दिक्कत आएगा? नहीं, अगर ऐसा है तो कोई दिक्कत नहीं आएगा, बट फिर भी हेयर कभी कभी ऐसा होता है कि हंड्रेड परसेंट straightning नहीं हो पाती है, ठीक है? तो आप क्लाइंट को अगर बहुत अर्जेंट और क्लाइंट है कि नहीं कराना ही है, क्योंकि अगर आप नहीं करोगे तो कोई और करेगा, ठीक है? तो बेटर है ना कि अगर वो कहीं कहीं और पेमेंट करेंगे तो हम ही दें, ठीक है? तो दैट्स वाई अगर आप करना स्टार्ट करते हैं हम उनका, तो उसमें बस ये होगा कि आप क्लाइंट को बोल दीजिए कि मैम देखिए ये जो straightning आप करा रहे हैं उस पर हंड्रेड परसेंट का नहीं, आपको एटी परसेंट का रिजल्ट मिलेगा, ठीक है, या नाइन्टी परसेंट का रिजल्ट मिलेगा। हम नहीं जानते कितना रिजल्ट आएगा, बट हाँ मिनिमम आपको एटी परसेंट का तो मिलेगा ही, ठीक है? तो अगर हंड्रेड में से किसी को एटी परसेंट का भी रिजल्ट मिल रहा है तो भी वो बहुत अच्छा है, ठीक है? तो आप इस तरीके से कर सकते हैं, क्लाइंट को इस तरीके से पहले से कन्विंस कर लीजिए, लेकिन झूठ बोल के करना और फिर लास्ट में रिजल्ट नहीं अच्छा आना, उससे क्लाइंट ख़राब होंगे हमारे, ठीक है? तो इससे बेटर है कि हम पहले चीज़ें क्लियर कर लें। तो अगर किसी ने ये चीज़ें यूज़ की हुई हैं तो आप उसको देख लें कि अगर आ, उनको बता दीजिए, क्लियर कर दीजिए कि हाँ एटी परसेंट के अराउंड का रिजल्ट आ जाएगा मैम। एटी परसेंट के अराउंड का रिजल्ट भी बहुत अच्छा होता है फ्रेंड्स, उसमें कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। आप ये देखिए सेक्शंस को जो हम ले रहे हैं तो वो कितने नीट एंड क्लीन ले रहे हैं और फ्रंट पे किस तरीके से ले रहे हैं सेक्शंस। इस, इसी तरीके से आप सेक्शंस को छोड़ेंगे। कभी कभी लोग क्या करते हैं कि हेयर को पूरा ऊपर से लेकर के आते हैं तो फिर उसमें बहुत दिक्कत आता है। ऐसे ईजी भी है आपके लिए करना, ठीक है, और आप आराम से इसको कर भी लोगे सेक्शन वाइज निकाल निकाल के धीरे धीरे से आपका easily neat and clean section में होता जाएगा। जो छोटे छोटे फ्रंट के हेयर हैं मैं उनको भी बराबर कवर कर रही हूँ, क्योंकि उन्हीं से आपका जो क्लीननेस है हेयर में वो दिखेगा, वही straightning में रिजल्ट आपको अच्छा देगा। तो छोटे छोटे हेयर्स को भी छोड़ना नहीं है, बट हाँ रूट्स पर भी अप्लाई नहीं करना है। इस बात का भी आप ध्यान दीजिए कि रूट्स पर नहीं अप्लाई होना चाहिए, स्कैल्प पर भी नहीं, क्योंकि क्रीम थोड़ी सी हार्ड होती है तो क्लाइंट को ये हो सकता है कि उनको थोड़ी दिक्कत हो या थोड़ी ईचिंग हो या वो रिएक्ट कर जाए कुछ भी, तो वो चीज़ों का आपको बराबर ध्यान रखना है कि ऐसा कुछ भी ना हो। ये देखिए हल्की सी क्रीम इनके स्कैल्प पे लगी थी तो इसको मैंने अभी रिमूव किया। आप देख सकते हैं कि प्रॉपर क्रीम अप्लीकेशन हुई है। पतले पतले सेक्शंस लेके करना है आपको, क्योंकि पूरे बालों में क्रीम बेहतर तरीके से अप्लाई होनी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। उसके बाद से हम इसको 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे, ठीक है। आप 20 मिनट का टाइम मान लीजिए कि 20 मिनट तक के लिए हमने इसको छोड़ा। उसके बाद से फिर हम रिंस करके रिमूव कर रहे हैं, मतलब शैम्पू नहीं कर रहे हैं, सिर्फ हम जो आप इनके एक हेयर में एक्स्ट्रा क्रीम है बस उसको रिमूव कर रहे हैं। क्रीम को रिमूव करना, प्रॉपरली रिमूव होना क्रीम का बहुत ज़रूरी है, ठीक है। आपको उसको प्रॉपरली रिमूव करना है, ठीक है। आप जब देखेंगे तो हेयर में झाग निकलती रहती है थोड़ी थोड़ी सी, जैसे शैम्पू, क्योंकि हमने शैम्पू यूज़ नहीं किया, बट फिर भी जब आप रिंस करेंगे तो आपको दिखेगा कि हल्की हल्की सी झाग रिमूव होती रहेगी, निकलती रहेगी। तो आपको तब तक वॉश करते रहना जब तक कि झाग निकलनी बंद ना हो जाए।
उसके बाद से हमें मास्क एप्लीकेशन कर रहे हैं। आप कोई भी मास्क ले सकते हो, किसी भी ब्रांड का ले सकते हो, ठीक है। मास्क लेंगे, मास्क को एप्लीकेशन करेंगे, पाँच से सात मिनट तक उसके एप्लीकेशन करना है, उससे हेयर स्मूथ हो जाएँगे, हेयर में बहुत ड्राइनेस नहीं आएगा, एक प्रॉपर शाइन बना रहेगा, ठीक है। तो उसके लिए हम प्रॉपर उसको करेंगे मास्क। मास्क को जब करेंगे उसके बाद फिर उसको भी रिंस करके रिमूव कर देंगे, ठीक है। जैसे कंडीशनर को पानी डाल के रिमूव कर देते हैं, बस उसी तरीके से आपको कंडीशनर की तरह ही उसको अप्लाई करना है, अप्लाई करके उसको रिमूव कर देना है, उसको निकाल देना है बालों से, ठीक है। फिर क्लाइंट का हमने हंड्रेड परसेंट टॉवल ड्राई किया। टॉवल ड्राई करने के बाद में फिर हमने उनका आ, ये ड्राई किया। हॉट ड्रायर लिया था हमने, बहुत हॉट नहीं, मीडियम था, ठीक है, बहुत ज़्यादा हॉट नहीं लेना, नहीं तो हेयर में ड्राइनेस आएगा, ठीक है। इन सब चीज़ों का भी थोड़ा थोड़ा सा आपको ध्यान रखते हुए चलना है, ठीक। उसके बाद से फिर हम straightning कर रहे हैं। आप देखिए कि straightning में कितने पतले सेक्शंस को ले रही हूँ मैं, ठीक है। इतने पतले सेक्शंस होने चाहिए जिससे प्रॉपरली हो जाए, ठीक है। देखिए ये एक ऐसी सर्विस है जो परमानेंट सर्विस है, तो इसमें आप रिस्क नहीं ले सकते हैं, ठीक है। आपको क्लाइंट को हंड्रेड परसेंट का रिजल्ट देना है और हंड्रेड परसेंट का रिजल्ट देने के लिए आपको अपने एकदम टेक्निक से और सही तरीके से काम करना बेहद ज़रूरी है, ठीक है। तो एकदम पतले सेक्शंस लीजिए जिनमें आराम से आयरनिंग हो सके। अगर आप आयरनिंग ईजिली नहीं कर पा रहे हो आप और छोटे सेक्शंस ले सकते हो, हमारी प्रैक्टिस हो गई है तो दैट्स वाई मोटे सेक्शंस लेकर के वर्क हो जाते हैं, बट आप और पतले सेक्शंस ले। पतले सेक्शन से ये नहीं होगा कि आपका टाइम जाएगा, पतले सेक्शन से और ईजी और और जल्दी हो जाएगा। आप अगर कभी करना चाहते हो तो वैसे ट्राई करके आप देखिएगा कि आप मोटे सेक्शंस लेकर के करिए, ना तो फिनिशिंग आएगी और ना ही जल्दी होगा। बट अगर आप पतले सेक्शंस लेके करेंगे बहुत अच्छी फिनिशिंग आएगी और बहुत जल्दी कंप्लीट होगा, ठीक है। अप्रॉक्सीमेटली आपका 10 से 15 मिनट, लगभग आधा घंटा आपका बचेगा अगर फाइन सेक्शंस लेकर के आप करते हैं तो, ठीक है। ये जिस तरीके से सेक्शंस मैं निकाल रही हूँ फाइन सेक्शंस लेकर के, ये सेक्शन को मैंने खुद ही निकाल के खुद ही किया हुआ है, ठीक है। अभी कोई मेरे पास हेल्प के लिए नहीं है, तो इस वजह से आप देख सकते हैं कि थोड़ा टाइम लग रहा है, बट हाँ इजीली धीरे धीरे वो आराम से हो जा रहा है। इसी तरीके से प्रॉपर हमको पूरे बालों में हमको straightning कर लेनी है। ये देखिए हमारे पूरे हेयर में straightning कंप्लीट हो गई है। आप देखिए कितना शाइन है, सिर्फ पहला स्टेप अभी कंप्लीट हुआ है, ठीक है। कितने शाइन हेयर, कितने स्मूथ हेयर, कितना अच्छा कलर रिफ्लेक्ट हो रहा है, ठीक है। ये इनके पहले के कलर हैं जो इन्होंने किया हुआ है, ठीक है। ये कितना अच्छा रिफ्लेक्शन आ रहा है इसका, ठीक। तो ये हो गया हमारा पहला स्टेप कंप्लीट हो गया। अब हम बढ़ेंगे अपने सेकेंड स्टेप की तरफ में, ठीक है। जो सेकेंड स्टेप होता है उसको न्यूट्रलाइजर कहते हैं, वो किसी भी ब्रांड का हो, ठीक है, आप उसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। न्यूट्रलाइजर को हमने एप्लीकेशन करना स्टार्ट किया है। न्यूट्रलाइजर एप्लीकेशन का भी सेम ही प्रोसेस रहेगा, ठीक है, सेम प्रॉपर प्रोसेस जाएगा। हम प्रॉपर तरीके से जिस तरीके से हमने पहला स्टेप को अप्लाई किया हुआ था उसी तरीके से हम इसको एप्लीकेशन करते जाएंगे। फाइन सेक्शंस लेंगे, वापस फाइन फाइन पतले पतले सेक्शंस लेना है, वापस कोम नहीं करनी है, ठीक है। सेक्शंस को जब हम क्रीम एप्लीकेशन करते हैं, मतलब न्यूट्रलाइजर एप्लीकेशन करने के टाइम पे हम कोम नहीं यूज़ करेंगे, ठीक है। कोम का कोई भी यूज़ नहीं होना चाहिए। देखिए एक सेक्शंस को स्लो लेकर के किया हुआ है, ये एक कभी कहीं कहीं बाल बहुत उलझ रहे हैं तो वो अलग की चीज़ है, अदरवाइज आपको यूज़ कुछ भी नहीं करना है, ठीक है।
ये जब हमारा ये न्यूट्रलाइजर एप्लीकेशन हो जाएगा, न्यूट्रलाइजर एप्लीकेशन करने के बाद में फिर इसके लिए भी हमको पंद्रह मिनट तक रुकना है, ठीक है। पंद्रह मिनट तक इसको घड़ी के टाइम से आपको फिफ्टीन मिनट तक इसके लिए वेट करना है। ये देखिए हमने प्रॉपर एप्लीकेशन कर दिया है। एप्लीकेशन के बाद में आफ्टर फिफ्टीन मिनट्स के बाद में हम मैम को रिंस के लिए लेके जाएंगे, वापस वापस से रिंस करेंगे हेयर को। और इसमें इस बार भी शैम्पू नहीं करना, सिर्फ मास्क एप्लीकेशन जैसा हमने लास्ट टाइम किया था। आप जितना ज़्यादा मास्क एप्लीकेशन करोगे उतना ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आएगा आपका, उतना ज़्यादा स्मूथ हेयर, उतना ज़्यादा शाइन हेयर आएंगे, हेयर आएंगे। देखिए अभी हेयर कितना शाइन कर रहा है मैम का। उसके बाद से मास्क एप्लीकेशन के बाद हमने ये ड्राई किया। ड्राई में आप देखो कि हेयर स्ट्रेट दिख रहे हैं। अब मोटे मोटे सेक्शंस, क्योंकि दो दिन छोड़ने होते हैं हेयर को, दो दिन बाद वॉश करना होता है और दो दिन तक हेयर स्ट्रेट कंडीशन में रखने होते हैं क्लाइंट को। That's why आप क्लाइंट को हम थोड़ा सा और फिनिश करके देंगे, क्योंकि ड्रायर से ड्रायर से नेचुरल हेयर दिखते रहता है। स्ट्रेट हो जाएगा तो हेयर बहुत ज़्यादा टॉर्न नहीं होंगे, मतलब बहुत ज़्यादा मुड़ेंगे नहीं, बहुत ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो उसके लिए फिर ये हमने किया हुआ है। अब ये देखिए ये है हमारा फाइनल रिजल्ट। आपको कैसा लगा? I hope कि आपको पसंद आया होगा। अगर और कोई दिक्कत हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।